हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपको जो है अस्तर वाले blouse ki cutting सिखाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने मैचिंग का अस्तर ले लिया है और ये जो ब्लाउज़ आप देख रहे हैं इसी के मेज़रमेंट से हमें ब्लाउज़ बनाना है। इसका जो चेस्ट है ट्वेंटी एट इंच है। तो जो है सबसे पहले तो एक एक करके हम पूरा मेज़रमेंट ब्लाउज़ का ले लेंगे। तो देखिए चेस्ट यहाँ से इसका चौदह इंच आ रहा है। तो जब कटिंग करेंगे तो हम चौदह का हाफ करके एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर के कटिंग करेंगे। और गला है साढ़े पाँच इंच का। अब देखिए हम लंबाई देखेंगे बैक साइड से। तो ब्लाउज़ की जो लंबाई हम देखते हैं हमेशा पीछे पार्ट से ही देखते हैं। तो शोल्डर के पास से आपको इंची टेप रखना है और जो कमर तक का आपका लेंथ हो जाएगा पूरा मेन मेज़रमेंट, तो वो आपका लंबाई हो जाएगा। लेकिन जब कटिंग करेंगे तो आपको जो है सिलाई का जो है, जो आपका सिलाई में दब जाता है वो मार्जिन आपको ले कर के ही कटिंग करना है। तो लंबाई आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लंबाई हमारी बारह इंच है। तो जब हम कटिंग करेंगे तो जो है हम एक इंच बढ़ा करके करेंगे कटिंग। पीछे वाले पार्ट में एक इंच बढ़ाना है, आगे वाले पार्ट में दो इंच बढ़ाना होता है। गला है हमारा साढ़े नौ इंच का। तो अब देखिए हम कटिंग करेंगे अस्तर, अस्तर वाले कपड़े पर कटिंग करेंगे। मेन फैब्रिक जो है ब्लाउज़ का कपड़ा उसमें हम बाद में रख करके कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए हम अस्तर को खोल लेंगे सबसे पहले तो, और उसके बाद में देखिए इस तरीके से हमें फोल्ड करना है लंबाई की तरफ से। ऐसे हम फोल्ड करेंगे और जो बंद साइड है वो हम अपनी तरफ रखेंगे और खुली साइड को हम दूसरी तरफ रखेंगे। और अब आपको देखना है ध्यान से कि यहाँ पर हमने नीचे वाले पार्ट को सवा एक इंच तक बढ़ाया है। सवा एक इंच हमने तुरपाई का लिया है, तुरपाई का लिया है। और जो बैक पार्ट है उसमें तो एक इंच पहले ही ऐड किया है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप तुरपाई में कितना लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो ऊपर वाला पार्ट है हमारा पीछे वाला पार्ट है, है ना, तो तेरह इंच हमने ले लिया, एक इंच हमने यानी कि एक इंच हमने बढ़ाया है और शोल्डर हमने पाँच इंच लिया है। आपको देखिए पूरा कटिंग आप देखेंगे तो आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा। अब आर्म होल जो है, आर्म होल हम लेंगे साढ़े पाँच, साढ़े पाँच या फिर पाँच भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देखिए सवा पाँच इंच तक लिया है। और देखिए चेस्ट जैसे कि आप देख रहे थे मैंने इंची टेप से देखा था तो चौदह इंच आ रहा था, तो चौदह का हाफ करेंगे तो सेवन इंच आएगा और उसमें से आपको डेढ़ इंच बढ़ाना है जो कि हमारा सिलाई में जाएगा। तो यहाँ पर टोटल हमने साढ़े आठ इंच ले लिया है। अब सीधी लाइन आप खींच लेंगे कमर के लिए।
और उसके बाद में हम आर्म होल की गुलाई दे देंगे। तो और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से कटिंग करते हैं तो आपके सारे पार्ट्स जो है एक ही साथ में, एक ही बार में कटिंग हो जाएंगे। तो यहाँ पर फ्रंट और बैक दोनों हमारा इस साइड को निकलेगा और दूसरी साइड में हम स्लीव्स को निकालेंगे। ये जो इस साइड को कपड़ा बच रहा है यहाँ पर हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो देखिए आस्तीन का हम मेज़रमेंट ले रहे हैं, जैसे कि चार इंच की स्लीव है तो हम पाँच इंच ले लेंगे, तीन इंच स्लीव है तो चार इंच लेंगे। जो भी स्लीव है आपकी उसमें से एक इंच आपको बढ़ा करके निशान लगाना है और फिर बॉक्स बना लीजिए। बॉक्स बना के आप स्लीव्स का शेप दे देंगे। तो देखिए यहाँ पर गले की कटिंग हमने अभी नहीं किया है, गले की कटिंग हम बाद में करेंगे क्योंकि एक गला हमारा बड़ा है, एक गला है छोटा। तो यहाँ पर देखिए सेवन इंच के लेंथ पर हमने बॉक्स बनाया है और उसके बाद में यहाँ पर ढाई इंच पर हम शेप देंगे क्योंकि ये जो स्लीव है हमारी चार इंच की तैयार होगी तो हमने ढाई इंच पर शेप दिया। अगर तीन इंच की स्लीव है तो आप सवा दो पर गुलाई दे सकते हैं। और इस साइड से हम आस्तीन की चौड़ाई का निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच और एक्स्ट्रा लेकर के इस तरीके से हम शेप दे देंगे। अब हम एक एक करके सारे पार्ट्स की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर दोनों पार्ट्स को, फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को दोनों को अलग-अलग करके हम गले की कटिंग करेंगे क्योंकि हमारा एक पार्ट पीछे पार्ट का गला है हमारा लेंथ की उसकी ज़्यादा है, जो आगे का पार्ट है वो बड़ा छोटा है। सो अगर आपके आपका अगर गला बराबर हो तो आप एक साथ में कटिंग कर सकते हो। अब ये हमारा बैक पार्ट है। कैसे जानेंगे हमारा बैक पार्ट है? जो हमारा ऊपर वाला था वो हमारा बैक पार्ट है कि छोटा है लेंथ में इसलिए। अब यहाँ पर आप कोई भी शेप दे सकते हैं, आपकी जो भी आप गला रखना चाहते हो वो आप शेप दे सकते हो। और ये हमारा फ्रंट नेक है। फ्रंट पार्ट हमारा सिंपल है। अगर आप बेल्ट वाला बनाना चाहते हैं तो बेल्ट वाला भी आप बना सकते हैं। देखिए हमने अपने चैनल पर बेल्ट वाले ब्लाउज़ की भी कटिंग डाली है, अगर आप चाहें तो आप हमारे चैनल पर सीख सकते हैं।
अब हमने डॉट्स की मार्किंग कर ली है और देखिए यहाँ पर आर्म होल की तरफ में आपको इस तरीके से छाँट लेना है। लगभग आधा इंच के शेप से आपको छाँटना है। इसलिए अगर आप छाँटेंगे तो जो है आपकी जो बाजू के आर्म होल साइड है वहाँ पर आपके जो है झोल नहीं आएगा। अगर आप नहीं कट छाँटोगे तो आपके बाजू में जो है झोल आने के चांसेस होते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमें स्लीव्स का जो लेस है उसको कट कर, मतलब कि कट नहीं करना है, जो लेस है उसके धागे को हम निकाल के लेस को अलग कर लेंगे। उसके बाद में देखिए जो दूसरी साइड है यहाँ पर हमने फोल्ड करके रख लेना है। जो सीधी साइड है, सीधा वाला पार्ट है, आपको उसको अंदर रखना है और उल्टा साइड को आप ऊपर इस तरीके से रख लो फोल्ड करके। इस तरीके से फोल्ड करना कि जिससे कि आपका पार्ट्स निकल आना चाहिए। तो <clears throat> तो हमने इस तरीके से रख लिया है। अब जो है हम आपको इसी तरीके से रखना है, लेकिन आपको थोड़ा सा दूर दूर से कटिंग करना है। बिल्कुल आपको जो अस्तर वाला पार्ट आपने किया है कटिंग, बिल्कुल उसकी एकदम बराबर से नहीं कटिंग करना, थोड़ा सा बाहर से लेकर के कटिंग करना है। जब हम सिलाई करेंगे तो उसके बाद में हम छाँट देंगे सेप से। अगर आप लोग इसका सिलाई का भी वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल पर कमेंट कर सकते हैं और हमारे चैनल पर और भी काफ़ी तरीके के वीडियो हैं, आप वहां से भी देख सकते हैं। अब जो है इनको हम खोल करके रख लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर अब हम स्लीव्स की जो लेस है उसको निकाल लेंगे और लेस को निकालने के बाद में हम स्लीव्स को निकालेंगे, यानी कि स्लीव्स को ये जो है आप फोल्ड करके रख लेंगे कपड़े को, उसके बाद में स्लीव रखेंगे, यानी कि अस्तर, अस्तर की स्लीव रखेंगे। हम यहाँ पर रख करके देख रहे हैं कि किस साइड में हमारी स्लीव आ रही है। आप चाहो तो इस साइड भी रख सकते हो, अगर आप इस साइड भी कपड़ा बचा है ज़्यादा तो आप इस साइड भी रख सकते हो। तो यहाँ पर हमारा कपड़ा काफ़ी बचा है तो हमने यहाँ से निकालना है। तो इसको हम जब स्टिच कर लेंगे बाद में लेस को हम लगाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग इसका सिलाई का भी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट करें। अगर आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपके हर क्वेश्चन का रिप्लाई करूँगी।